चलिए तो बात करने वाले हैं बाजार के अंदर आपको आज किस तरीके का एक्शन देखने को मिल सकता है। दोस्तों आज एक इंपॉर्टेंट डे है, आज है थर्सडे और आप जानते हैं कि थर्सडे को होती है वीकली ऑप्शंस एक्सपायरी। तो इस दिन इंडेक्स के अंदर भारी उठापटक आपको देखने को मिलती है, या तो ऊपर के लेवल देखने को मिलते हैं या फिर नीचे के लेवल देखने को मिलते हैं, क्योंकि देखिए इस दिन अच्छा खासा पैसा कहीं ना कहीं ऑप्शन ट्रेडर कमाते हैं। दोस्तों बताना चाहूँगा कि निफ्टी फिफ्टी के अंदर जो लेवल अब तक हमें दिखाई दी हैं, अब तक तो अच्छी खासी चाल देखने को मिल रही, कल भी अच्छा खासा सेशन रहा। इसके साथ ही बताना चाहूँगा कि पिछले पाँच दिनों के अंदर लगातार तेजी के संकेत निफ्टी फिफ्टी से हम लोग को प्राप्त हो रहे हैं। अब देखिए जो निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स हैं उनके अंदर तो हम लोग को तेजी देखने को मिल ही रही है, साथ ही में काफ़ी सारे स्टॉक्स इस तरीके के हैं उनके अंदर भी अच्छा खासा माहौल बना हुआ है। बताना चाहूँगा दोस्तों काफ़ी सारी खबरें हम लोग को प्राप्त हुई हैं कल के दिन, जो कि बाजार बंद होने के बाद में आई हैं, उन पर आज हम लोग को रिएक्शन देखने को मिलना है। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं अमेरिकी बाजारों की। तो देखिए अमेरिकी बाजारों के अंदर अगर देखा जाए तो कल का ट्रेडिंग सेशन अच्छा खासा रहा, लगभग 104 अंकों की हमें वहाँ पे तेजी देखने को मिली। और अगर देखा जाए तो जिस तरीके से अपने निफ्टी फिफ्टी के अंदर आपको तेजी देखने को मिल रही है, तो डाउ जोन्स के अंदर भी पिछले पाँच दिनों के अंदर हम लोग को अच्छा खासा माहौल देखने को मिल रहा है। हाँ ये बात जरूर है कि बीच में आपको गिरावट देखने को मिली थी, बट वापस से रिकवरी का सिलसिला बना हुआ है। अब देखिए बात करते हैं रियल टाइम इंडेक्स फ्यूचर की। तो इस समय ग्लोबली किस तरीके के संकेत प्राप्त हो रहे हैं, तो देखा जाए तो ज़्यादातर बाज़ारों के अंदर हम लोग को इस समय गिरावट भी देखने को मिल रही है और कुछ बाजार इस तरीके के दिखाई दे रहे हैं जिनके अंदर हरियाली है। तो अगर हैंगसेंग की बात की जाए तो एक सौ तिहत्तर अंकों की गिरावट के साथ में कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही में दोस्तों बताना चाहूँगा कि चाइना के अंदर लगभग दो सौ इक्कीस अंकों की गिरावट इस समय चल रही है और अगर जापान के इंडेक्स की बात करते हैं तो एक सौ बीस अंकों की गिरावट इस समय चल रही है। अगर अपनी निफ्टी फिफ्टी की बात करते हैं तो बाजार के अंदर हम लोग को जो सेशन दिखाई दे रहा है वो गिरावट वाला दिखाई दे रहा है। लगभग तिरालीस अंकों की गिरावट के साथ में अपना निफ्टी फिफ्टी का जो इंडेक्स है, निफ्टी फिफ्टी का जो फ्यूचर है वो कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। देखिए किन किन स्टॉक्स के अंदर हम लोग को खबरें प्राप्त हुई हैं जो कि कल बाजार बंद होने के बाद में आई हैं, तो उन पर आज रिएक्शन देखने को मिल सकता है। तो इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और बात करेंगे पहली कंपनी के बारे में, तो RailTel corporation of India limited. इस कंपनी के अंदर एक बड़ा एक्शन हम लोग को आज के दिन देखने को मिल सकता है। कंपनी के हाथ में एक वर्क ऑर्डर लगता हुआ नजर आ रहा है जिसकी कुल कीमत लगभग दो सौ चौंतीस मिलियन रुपीस के आसपास निकल के आ रही है। तो कहीं ना कहीं बिजनेस के लिहाज से अगर देखा जाए तो पॉजिटिव रुझान हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। तो ये स्टॉक्स भी चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक्स को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो आरईसी लिमिटेड। इस कंपनी के अंदर भी एक न्यूज़ निकल के आई है जो कि कल बाजार बंद होने के बाद में हम लोग को प्राप्त हुई है। तो ये कंपनी फंड रेज करती हुई नजर आ रही है और अगर फंड रेज की कुल कीमत की बात करें तो लगभग 400 मिलियन डॉलर के आसपास हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। और देखा जाए तो ये जो फंड रेज हम लोग को यहाँ पे होगा ये थ्रू नोट्स के थ्रू, तो नोट्स के थ्रू जो है ये फंड रेज होता हुआ नजर आएगा। लगभग दो दशमलव सात पाँच परसेंट के आसपास हम लोग को इसके अंदर एक्टिविटी देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये स्टॉक्स भी चर्चाओं में रहने वाला है। वैसे देखें तो पिछले पाँच दिनों का जो सेशन अब तक इस कंपनी के अंदर दिखाई दिया है, भारी उतार चढ़ाव वाला दिखाई दिया है। ऊपर की बात करते हैं एक सौ छियालीस रुपये के आसपास लेवल आपको देखने को मिल रहे हैं, वहाँ से गिरावट देखने को मिली थी। एक महीने का चार्ट पैटर्न देखें तो भी गिरावट इसके अंदर जारी है, लगभग एक सौ से भी ऊपर के लेवल इस कंपनी के अंदर देखने को मिल चुके हैं। बट अगर देखा जाए तो एक साल के अंदर कुछ अच्छे खासे लेवल भी इस कंपनी के अंदर हम लोग को दिखाई दिए हैं। तो ये स्टॉक्स भी चर्चाओं में रहने वाला है। इस स्टॉक्स के अंदर भी एक बड़ा एक्शन हम लोग को आज के दिन देखने को मिल सकता है। बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में तो एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल्स। देखिए, इस कंपनी के अंदर एक बड़ी खबर हम लोग को कल प्राप्त हुई, तो कहीं ना कहीं आज भी हमें अच्छा खासा रिएक्शन इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। एक दूसरी कंपनी है एलआईसी, वो इसके अंदर अपने स्टेक इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। और अगर देखा जाए तो कितने स्टेक जो है इसके अंदर डाले हैं तो लगभग पॉइंट फोर टू परसेंट के आसपास इसके अंदर डाले हैं। तो दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से ये क्वार्टर रहा है अप्रैल से लेकर जून तक का, यानी कि अप्रैल मई जून Q1 का ये क्वार्टर कहा जाता है, तो इसके अंदर लगभग पॉइंट फोर टू परसेंट के आसपास अपनी हिस्सेदारी दिखाई दे रही है। तो जिसकी वजह से कहीं ना कहीं पॉजिटिव इंपैक्ट हमें आज भी स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। तो ये स्टॉक्स भी चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक्स को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों अगली कंपनी के बारे में तो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी। देखिए, इस कंपनी के अंदर भी एक बड़ी खबर हम लोग को प्राप्त हो रही है, तो कहीं ना कहीं अच्छा खासा इफेक्ट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। देखिए, कल कंपनी के बोर्ड ने अनाउंस किया कि कंपनी अपने नतीजे पेश करेगी 27 जुलाई को। तो देखिए, वैसे जिस तरीके से हलचल हमें कंपनी के बिजनेस के अंदर देखने को मिल रही है, तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव इफेक्ट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। तो लिहाजा नतीजों से पहले कहीं ना कहीं स्टॉक्स के अंदर हम लोग को और भी ऊपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए, तैयारी हम लोग को पहले ही करके चलनी पड़ती है, कहीं ना कहीं अच्छा खासा मोमेंटम हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलता है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो पिछले एक महीने के अंदर अच्छी खासी चाल हमें दिखाई दे चुकी है। नीचे की बात करते हैं तो लगभग बावन सौ रुपये तक के भी लेवल आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिले। लगातार तेजी के संकेत इस कंपनी के अंदर हम लोग को प्राप्त हो रहे हैं। एक महीने के अंदर पाँच परसेंट की तेजी देखने को मिली है। छः महीने की बात करते हैं तो चार परसेंट ओवरऑल। और अगर लॉन्ग टर्म का नज़रिया आपका स्टॉक्स के अंदर है तो पाँच साल में लगभग पचपन परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न इस कंपनी ने हम लोग को अब तक दी है। तो एक एक्शन की उम्मीद आज के दिन हम इस स्टॉक्स के अंदर करके चल सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों अगली कंपनी के बारे में तो टीसीएस आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी मानी जाती है। आज एक इंपॉर्टेंट डे है कंपनी के लिए। कंपनी पेश करने वाली है अपने क्वार्टर वन के नतीजे। और दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से पहले भी इस कंपनी के नतीजे हम लोग को दिखाई दिए तो बिजनेस के अंदर अच्छा खासा हम लोग को मूवमेंट देखने को मिला, जिसकी वजह से स्टॉक्स लगातार ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। और वैसे भी अगर देखा जाए तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोग को दिखाई दे रही है। अगर आप लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो लगातार इसके अंदर हम लोग को अप मूव देखने को मिल रहा है। ओवरऑल अगर देखें तो दो हज़ार छह सौ बाईस परसेंट की तेजी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। और अगर पिछले छः महीने का मूवमेंट देखें तो लगभग पाँच परसेंट के आसपास स्टॉक्स के अंदर हम लोग को मूवमेंट देखने को मिला। तो आज ये स्टॉक्स भी चर्चाओं में रहने वाला है। बताना चाहूँगा दोस्तों, ये जो नतीजे हम लोग को प्राप्त होंगे ये बाजार बंद होने के बाद में प्राप्त होंगे, तो नतीजों से पहले के एक्शन की उम्मीद इस कंपनी के अंदर करके चल सकते हैं। ये स्टॉक्स भी चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक्स को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.